आजकल मैं ना एक बुक पढ़ रहा हूँ, जिस बुक का नाम है Think & Grow Rich. ये book Think & Grow Rich, Napoleon Hill, इस बुक की जो कॉपीज हैं वो लगभग लगभग 20 मिलियन वर्ल्ड वाइड में सोल्ड। इस बुक को जिसने भी पढ़ लिया ना, उसका काम करने का तरीका, जॉब करने का तरीका, बिजनेस करने का तरीका, सोचने का तरीका बदल जाएगा। इस किताब से मैंने बहुत कुछ सीखा है और इस किताब के अंदर जितने भी जितने भी स्टेप्स, जितने भी इसमें क्वेरी, जितने भी इसमें नॉलेज दी गई है, वो माइंड ब्लोइंग है। पता है आपको, अगर आपने अभी तक ये बुक नहीं पढ़ी है तो प्लीज आज इस बुक को खरीदिए और पढ़ना शुरू कीजिए। अगर आपने ये बुक नहीं पढ़ी और आप ये बुक को बिना पढ़े ही मर गए तो आपने ये इंसान का जन्म लेना पता है गलत कर दिया आपने दुनिया में आके, आपको जन्म ही नहीं लेना चाहिए था। इसलिए अभी जाओ, इस बुक को खरीदो, Think & Grow Rich को। जिंदगी में जिसने आगे बढ़ना है उसकी बात कर रहा हूं मैं। मैं सिर्फ टाइम पास लोगों वालों की बात नहीं कर रहा हूं जो सिर्फ बस आना है, टाइम पास करना और चले जाना। नहीं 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 नहीं, नॉट एट ऑल। जिसको दुनिया में, जिंदगी में आगे बढ़ना है, अपने माँ बाप का नाम रोशन करना है, वो इस बुक को जरूर पढ़ें। दुनिया में जिससे ज्यादा बड़ा करना है, बहुत आगे जाना है, वो इस बुक को जरूर पढ़ें। इस बुक में मैं आपको फिर भी थोड़ा सा एलेबोरेट कर देता हूं इस बुक के बारे में। इसमें पता है बहुत सारी स्टेप्स बताई गई हैं, जैसे कि डिजायर यानी कि इच्छा, फेथ यानी कि विश्वास, ऑटो सजेशंस यानी कि अपने आप ही किसी चीज का दिमाग में आना। पहला पॉइंट है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में बताया इस बुक के बारे में, क्यों लिखी है, क्या रीजन था, वो सारी चीजें लिखी हुई हैं। उसके बाद इसमें सबसे पहले जो है वो है फेथ यानी कि विश्वास, यानी कि ट्रस्ट, किसी और पे नहीं, अपने आप पे। अगर आपको अपने आप पे भरोसा है, फेथ है, तो आप बहुत आगे बढ़ सकते हो। अगर आपकी डिजायर हाई है तो आप भी बहुत आगे बढ़ सकते हो, यानी कि इच्छा। अगर आपने ये मूड बना लिया है कि मुझे दुनिया में बहुत आगे जाना है, तो दुनिया की कोई भी ताकत, कोई भी ताकत आपको रोक नहीं सकती आगे बढ़ने से। तो आपकी इच्छा भी दो तरीके की होती हैं। एक होती है जो अभी अभी आई कि मैंने आज ही ना झंडे गाड़ देना है, मैंने आज इस दुनिया का सबसे बड़ा यूट्यूबर बन जाना है, मैंने आज इस दुनिया का सबसे अमीर इंसान बन जाना है, मैंने सब कुछ आज ही कर देना है। ये तो है इंस्टेंट डिजायर। एक होती है लॉन्गर डिजायर।
Two desires are there, instant desire and longer desire. Longer desire सबसे अच्छी होती है कि वो डिजायर हमेशा आपके अंदर बनी रहती है। एग्जाम्पल समझते हैं। रात का टाइम है, बारिश हो रही है बहुत तेज, तूफान है बहुत तेज, लेकिन आपको चाय पीने का दिल है और टाइम है रात के दो बज रहे हैं। आपकी इच्छा है, आपकी डिजायर है कि मुझे इस बारिश में भीगते हुए चाय का आनंद लेना है, लेकिन एक तरफ आप ये भी सोच रहे हैं यार बाहर बारिश हो रही है, मैं भीग जाऊंगा, बीमार हो जाऊंगा, चाय तो पीनी है, आज नहीं तो घर बना के पी लेता हूं, आज नहीं तो कल पी लूंगा। डिजायर है बट उसमें पावर नहीं है। इंस्टेंट डिजायर तो आया लेकिन वो लॉन्गर में कन्वर्ट नहीं हुआ। क्यों? आपने सोचा लेकिन आपने इतनी हिम्मत नहीं करी कि मैं घर से निकल के, बारिश में निकल के, छाता लेके, कार लेके मैं बाहर स्टॉल तक जाऊं और जाके चाय को ढूंढूं और पीऊं। इसी तरीके से हम सब लोग क्या करते हैं, अपने इंस्टेंट, मैक्सिमम लोगों के अंदर इंस्टेंट डिजायर्स होती हैं, लॉन्गर डिजायर किसी के पास नहीं होती है। सबने अभी आपने सोचा, अगर आपने ये वीडियो अभी देख रहे हैं ना, तो आपके दिमाग बस अभी होगा कि मैंने आज से ही ये काम शुरू कर देना है, आप वो चाहे कुछ भी करने के आपके दिमाग में हो, लेकिन वो लॉन्गर में कन्वर्ट नहीं होगा। आपकी डिजायर ये हो सकती कि मॉर्निंग में मुझे जिम जाना है, छह बजे उठना है, मैंने जिम जाना है, ये आपकी इंस्टेंट है। इंस्टेंट इसलिए हुई, आपने किसी बंदे को या बंदी को बहुत ही फिट देखा और आपने उससे आपने इंस्पिरेशन ली और आपने इंस्पायर्ड हुए और आपने बोला मुझे भी अपनी बॉडी बनानी है। आपने आज रात को सोचा कल सुबह मुझे जाना है, सुबह छह बजे जाना है, लेकिन आप नहीं गए। तो ये थी आपकी इंस्टेंट डिजायर, बस बनी बट वो खत्म हो गई, लॉन्गर में कन्वर्ट नहीं हुई। इसी तरीके से आपकी जिंदगी में भी ना यही सिनेरियो है। आप सब लोग कुछ ना कुछ करना जिंदगी में हर किसी को, लेकिन लंबे टाइम तक नहीं करना, बस ऑन the spot हो जाए तो हो जाए, अदरवाइज नहीं। मेरे दोस्त, इस बुक को पढ़ो और इस बुक से सीखो। आपकी आपकी डिजायर ऐसी डिजायर होनी चाहिए, आपकी ऐसी इच्छा होनी चाहिए, तूफान आए, आंधी आए, आग लग जाए, आप कितने भी टायर्ड हों, बट आपने जो आपकी इच्छा है आपने उसके प्रति काम करना ही है। एनी how, अगर आपने एक ये बुक आप पढ़ने की डिजायर आपकी है, अगर आपकी डिजायर इतनी हाई होनी चाहिए कि आप दुनिया में पूरे दिन में 24 घंटे की 24 घंटे आप काम कर रहे हो, लेकिन फिर भी आप 10 मिनट का टाइम निकाल के इस बुक को पढ़ें, ये आपकी हाई डिजायर है। अगर डिजायर नहीं है तो दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। आपका फ्रेंड सर्कल होगा, आपका फैमिली होगी, आपके फ्रेंड सर्कल होंगे, आपके कॉलीग्स होंगे, हर किसी ने कुछ करना है, लेकिन वो आज तक जिंदगी में कुछ कर नहीं पाए होंगे। और जिसने करना है वो बिना बताए भी कर जाता है बिकॉज़ उसकी डिजायर हाई होती है, लॉन्गर डिजायर होती है। तो फोकस ऑन डिजायर नहीं पता है तो सोचो आपकी क्या इच्छा है, आपने क्या करना है, वो आज लिखिए पेपर पे और आज ही अपना उसका वॉलपेपर लगाइए फोन पे, जिससे आपको दिमाग में बना रहे कि मैंने क्या करना है और मैं इस दुनिया में आया क्यों हूं करने के लिए। ठीक है?